दोस्तों, समुद्र दुनिया में सबसे ज्यादा जानवरों का घर है, इसीलिए यहाँ अलग-अलग जानवरों की बहुत सी प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से कुछ बहुत खतरनाक भी होती है। इसीलिए आज हम आपको समुद्र में पाए जाने वाले सबसे जानलेवा शिकारियों के बारे में बताने वाले हैं, जो एक झटके में आपकी जान ले सकते हैं। The flower urchin. अगर आप समुद्री जगहों के आसपास रहते हैं तब शायद आपने सी अर्चिन जरूर देखा होगा और इनके खतरनाक कांटे बहुत दर्दनाक होते हैं। लेकिन जब बात फ्लावर अर्चिन की होती है तो यह अपना बचाव करने के लिए गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दुनिया के सबसे खतरनाक सी अर्चिन के नाम से मशहूर है। इसीलिए इनके ऊपर पैर रखना आपकी सबसे बड़ी गलती हो सकती है, क्योंकि यह जीव बहुत ही जहरीले होते हैं। इनके जहर में दो सबसे खतरनाक टॉक्सिन पाए जाते हैं। इनका पहला टॉक्सिन न्यूरोटॉक्सिन है, जिससे आपकी मांसपेशियों में ऐंठन शुरू होती है, और दूसरा टॉक्सिन जिसका नाम पैटाटॉक्सिन है, यह एक प्रोटीन टॉक्सिन है जिससे बेहोशी और सदमे के साथ इंसान की मौत हो जाती है। फ्लावर अर्चिन पेडिकिलरी की सहायता से जहर छोड़ते हैं। यह फूल की तरह दिखने वाली संरचना होती है, जिससे फ्लावर अर्चिन को इनका नाम मिला है। जैसे ही किसी इंसान या जानवर की त्वचा इनके संपर्क में आती है तब इनके पेडिसिलरी टूट जाते हैं और विक्टिम के शरीर में अपना जहर छोड़ देते हैं। इसीलिए सालाना बहुत से लोग इनके जहर की वजह से मारे जाते हैं। इनका डंक दर्दनाक होने के साथ ही पैरालिसिस, सांस लेने में परेशानी और ध्यान भ्रमित का कारण बनता है, जिससे इंसान पानी में डूब जाता है। The great barracuda. यह मछली छह फुट लंबी होती है और इसके नुकीले दांत बहुत ही खतरनाक होते हैं, जिससे यह मछली आपको बहुत नुकसान पहुंचा सकती है। दुनिया में इस मछली की बाईस प्रजातियां पाई जाती हैं, लेकिन केवल ग्रेट बैराकुडा ही इंसानों पर हमला करने के लिए मशहूर है। ग्रेट बैराकुडा की डाइट में छोटी और मध्यम आकार की मछलियां शामिल हैं और इनका शिकार करने के लिए यह अपनी लाइटनिंग स्पीड और छिपने की कला का इस्तेमाल करती हैं। इनके इंसानों पर हमला करने की वजह ज़्यादातर चमकदार चीज़ें जैसे ज्वेलरी और डाइविंग चाकू होता है, क्योंकि बैराकुडा इसे क्रेफिश समझ लेती है और हमला कर देती है। इनका एक बार इंसानों की त्वचा पर गहरे घाव बना देता है और कई बार रक्तवाहिकाओं को तबाह कर देता है, जिसके इलाज में आपको बहुत से टाके सहने पड़ सकते हैं। और हाल ही में इस मछली ने फ्लोरिडा में रहने वाली एक औरत पर हमला कर दिया था, जिससे उसकी कुछ पसलियां टूट गई थी और लंग पंचर हो गया था।
The cone snail. Cone snail shell इकट्ठा करने वाले लोगों के बीच दशकों से मशहूर है, लेकिन इसकी खूबसूरती केवल झांसा है और यह स्नेल वास्तव में जानलेवा होता है, क्योंकि इस स्नेल का भाले जैसा डंक जानलेवा न्यूरोटॉक्सिन से भरा होता है जो किसी भी दिशा में हमला कर सकता है। इसके अलावा कोन स्नेल की कुछ बड़ी और ताकतवर प्रजातियां केवल इंसानी त्वचा ही नहीं बल्कि ग्लव्स और वेट सूट को भी भेद सकती हैं। यह कोन स्नेल इतना खतरनाक है कि इसके जहर की एक बूंद बीस आदमियों को मारने के लिए काफी है, जो इसे दुनिया में मौजूद सबसे खतरनाक जानवर बनाती है। कोनोटॉक्सिन नामक यह जहर शरीर की केवल कुछ जगहों को टारगेट करता है, जिससे भयानक दर्द के अलावा पैरालिसिस के साथ लोगों की मौत हो जाती है। इनफैक्ट कोन स्नेल की एक प्रजाति को सिगरेट स्नेल भी कहा जाता है, क्योंकि इनके डंक के बाद मरने से पहले आपके पास केवल एक सिगरेट पीने जितना समय होता है। stonefish. यह डरावनी सी दिखने वाली मछली अपनी पीठ पर बने तेरह जहरीले कांटों की वजह से दुनिया की सबसे जहरीली मछली है और यह अपने आसपास की चीजों में इस तरह छिप जाती है कि शिकार इसे देख नहीं पाता और अचानक होने वाले हमले से इस मछली का निवाला बन जाता है। stonefish का न्यूरोटॉक्सिन जहर केवल खतरनाक ही नहीं बल्कि दर्दनाक भी होता है। इस मछली का दर्दनाक डंक लोगों को इतना दर्द देता है कि वह पैर को काटने की भीख मांगने लग जाते हैं, क्योंकि इसका डंक ज़्यादातर लोगों के पैर में लगता है। लेकिन अगर किसी इंसान को इस मछली का डंक शरीर में लगता है तब मुसीबत बहुत बढ़ जाती है, क्योंकि शरीर में डंक लगने से जानलेवा दर्द के साथ लोगों को लकवा मार जाता है और दिल काम करना बंद कर देता है। कुछ सीरियस केस में लोगों को तुरंत इलाज की जरूरत होती है और उस व्यक्ति को बचाने के लिए एंटीवेनम बहुत जरूरी होता है, क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ तो विक्टिम का बचना नामुमकिन होता है। The sea snake. Sea snake की बहुत सी प्रजातियां हैं जो मुख्यतः पैसिफिक और इंडियन ocean के ट्रॉपिकल वाटर में पाई जाती है। यह सांप जमीन पर रहने वाले कोबरा की तरह दिखाई देते हैं और आप सुनकर हैरान हो जाओगे कि कई सी स्नेक बहुत जहरीले होते हैं। इनफैक्ट इनका जहर जमीन पर रहने वाले अपने भाइयों से भी ज़्यादा खतरनाक होता है।
इनके इतना जहरीला होने की वजह यह है कि यह मछलियां खाते हैं, इसीलिए इन्हें अपने शिकार को तुरंत ढेर करना पड़ता है ताकि वह एक झटके में अपनी जगह पर दम तोड़ दे, और इसके लिए इनके जहर का जानलेवा होना जरूरी है। समुद्र में रहने वाली सी स्नेक की सभी प्रजातियों में से एक प्रजाति ऐसी है जो बहुत ज़्यादा खतरनाक है और इसका नाम बीक्ड सी स्नेक है। यह सांप दुनिया के सबसे जहरीले सांप में से एक है और इसका जहर कोबरा सांप के जहर से आठ गुना ज़्यादा खतरनाक होता है, इसीलिए इसके जहर की एक बूंद तीन इंसानों को मार सकती है। यह सांप सी स्नेक की सबसे गुस्सैल प्रजाति है और इस सांप के जहर में न्यूरोटॉक्सिन और मायोटॉक्सिन होता है जो रेस्पिरेटरी पैरालिसिस से आपकी जान ले लेता है। यह सांप मुख्यतः पानी के नीचे रहता है, इसीलिए ज़्यादातर जो मछुआरे पानी में जाल डालते हैं वह इस सांप का शिकार बनते हैं। दोस्तों, आपको इनमें से कौन सा जीव सबसे ज़्यादा खतरनाक लगा कमेंट करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए amazing top five channel को।